To dosto aaj ki is video mein hum baat karne wale hain कि PNB bank account को आप आधार से कैसे लिंक कर सकते हैं online OTP के माध्यम से। इसके लिए आ, क्या प्रोसेस है, पूरी लाइव प्रोसेस इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। Hello dosto, मैं राहुल स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब channel online life में, जहां मिलता है आपको online soulution. तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। तो दोस्तों आपको हमेशा की तरह सबसे पहले गूगल क्रोम ब्राउज़र खोल लेना है। गूगल क्रोम ब्राउज़र खोलने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है PNB, है ना, PNB मतलब PUNJAB NATIONAL BANK आपका सर्च करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने PNB का होम पेज खुलकर आ जाएगा, जो कि कुछ आपको इस प्रकार से दिखाई देगा। ठीक है, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर स्लाइडिंग चलती रहती है, इसमें कौन-कौन सी नई प्रोसेस आई है, पूरा सब कुछ चलता रहता है। इसमें आप यहाँ पर एक साइड में देख सकते हैं online सर्विसेज है और इसमें मोबाइल बैंकिंग ऐप्स है, PNB one और PNB M passbook, तो इनके बारे में वीडियो बना दूंगा, इन पे कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। ठीक है, और इसमें जो कार्ड है, ATM debit card, business debit card, RuPay master card, इनके लिए कैसे अप्लाई करते हैं, तो इसका वीडियो भी आगे मैं बनाने वाला हूँ। तो इसलिए चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है ताकि वो वीडियो जब मैं बनाऊँ तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए अपडेट आधार पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ई सर्विस आएगी, है ना। यहाँ पर लिखा हुआ है OTP based Aadhaar seeding and authentication of accounts. ठीक है, मतलब आप OTP के द्वारा आधार को सीड कर सकते हैं अपने बैंक अकाउंट में, आधार को लिंक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, click here for OTP based Aadhaar system. जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस खुलकर आएगा। यहाँ पर आपको अपना PNB का अकाउंट नंबर लिख देना है। ठीक है, ध्यान रहे PNB का ही अकाउंट नंबर यहाँ पर लिखना है आपको, दूसरी बैंक का नहीं लिखना है। और यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं, यहाँ पे दो तीन स्टेप भी दी गई है, तो आपको इसमें बताया गया है कि कैसे कैसे आपको प्रोसेस करते जाना है। ठीक है, तो यहाँ पर अकाउंट नंबर आपको लिख देने के बाद नीचे दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं आपको, कैंसिल और कंटिन्यू। ठीक है, तो अकाउंट नंबर लिख देने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है, है ना। तो अकाउंट नंबर मैंने यहाँ पे लिख दिया है, देखिए अकाउंट नंबर लिख देने के बाद मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। तो जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो ये एक प्रोसेस आगे बढ़ जाएगा, मतलब स्टेप वन आपकी कंप्लीट हो चुकी है, है ना। उसके बाद आपको स्टेप टू कंप्लीट करना है। ठीक है, यहाँ पर जैसे ही मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा, देखिए इसके बाद आपके सामने दूसरा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे लिखा है Aadhaar request cap, capturing and validation through secure page. ठीक है, तो यहाँ पर आपने जो अकाउंट नंबर दिया है उस अकाउंट से आपका मोबाइल नंबर लिंक होना भी ज़रूरी है, क्योंकि उस मोबाइल नंबर पर आपको एक OTP आएगा, वो OTP आपको यहाँ पर टाइप करना होगा।
ठीक है, उसके बाद यहाँ पर जो कैप्चा दिखाई दे रहा है, कैप्चा आपको टाइप कर देना है और वैलिडेट पर क्लिक कर देना है ना। तो अकाउंट में मोबाइल नंबर भी आपका लिंक होना ज़रूरी है, साथ ही साथ आधार में भी मोबाइल नंबर लिंक होना ज़रूरी है, तभी आप online PNB के अकाउंट से आधार को लिंक कर पाएंगे। ठीक है, तो आप ओटीपी डालने के बाद वैलिडेट पर क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो अकाउंट में डिटेल है वो डिटेल आपके यहाँ पर आ जाएगी, नेम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर यहाँ पे बता देगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा है प्रोसीड फॉर आधार वेरिफिकेशन, तो इस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप लास्ट के स्टेप मतलब थर्ड स्टेप पर पहुंच जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आधार नंबर डालना है। अगर आपके पास आधार नंबर नहीं है तो आप वर्चुअल आईडी भी डाल सकते हैं इसमें। ठीक है, तो मैं इसमें आधार नंबर डाल देता हूँ। आधार नंबर डालने के बाद give consent to use Aadhaar for validation, है ना, उसमें आपको यस नो दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। इन दोनों में से आपको यहाँ पर यस कर देना है, then आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। ठीक है, कंटिन्यू पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके आधार से जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी फिर से आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डालना होता है, है ना। तो ध्यान रखें आपके आधार से मोबाइल नंबर लिंक होना ज़रूरी है, साथ ही साथ बैंक अकाउंट से भी मोबाइल नंबर लिंक होना ज़रूरी है ना, क्योंकि दोनों ओटीपी आपको आते हैं और दोनों ओटीपी आपको फिलअप करना ज़रूरी है, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ऐसा मैसेज शो करेगा, इसमें जो दो तीन पॉइंट है वो आप पढ़ लें, उसके बाद ओके पर क्लिक कर दें, है ना। ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार यहाँ पे देखिए आधार डिटेल कैप्चर्ड सक्सेसफुली, मतलब आप, आ, आपने जो ओटीपी दिया है उसके हिसाब से उसने आधार की डिटेल पूरी कैप्चर कर ली है और आपके सामने ऐसा पेज खुलकर आ जाएगा। इसमें आपकी पूरी डिटेल रहती है आधार के हिसाब से, जैसी डिटेल आपकी आधार कार्ड में एज it is detail इसमें रहती है, मतलब आपका ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, है ना, मतलब आपके अकाउंट से आधार नंबर लिंक हो चुके हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये थी वो प्रोसेस जिसकी मदद से आप online PNB के अकाउंट में आधार को लिंक कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं भी ब्रांच जाने की ज़रूरत नहीं होती, आप आराम से घर बैठे मोबाइल से या कंप्यूटर से कर सकते हैं। ठीक है, इसमें कंडीशन वही है कि आपके आधार से और अकाउंट नंबर से मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं रहेगा तो आप ये online प्रोसेस नहीं कर पाएंगे। ठीक है, अब उसके बाद आपको क्या करना है, मैं इसमें और आपको बता देता हूँ। इसमें कुछ होम पेजेस है, होम पेज पे बता देता हूँ। यहाँ पर कुछ और प्रोसेस से हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग की प्रोसेस है, इस पर कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, और online सर्विस की प्रोसेस है, इसमें M S C M E और टैक्स वाली है ना, और मोबाइल ऐप्स है इसके, जैसे PNB M passbook है, भीम UPI और PNB one. तो इनका वीडियो भी मैं, अगर आप हमें ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके बताएंगे तो मैं इनका वीडियो भी बना दूंगा कि इन पर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। ठीक है, तो I hope आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।